Naseeruddin Shah अक्सर ही अपने बेबाक बयानों के लिए चर्चा में रहते हैं। हाल ही में उन्होंने कुछ ऐसा कह दिया जिसके बाद अब ये दिग्गज एक्टर सफाई देते फिर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सिंधी भाषा अब पाकिस्तान में नहीं बोली जाती। रविवार को उन्होंने अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पर लिखा, ओके ओके, मैं पाकिस्तान की पूरी सिंधी भाषी आबादी से माफ़ी मांगता हूँ, जो मुझे लगता है कि मेरी गलत राय से बहुत आहत हैं। मैं मानता हूँ कि मुझे गलत जानकारी थी, लेकिन क्या इसके लिए मुझे सूली पर चढ़ाना ज़रूरी है? जैसा कि यीशु ने कहा, मुझे मुक्त होने दो। सच में कई सालों तक खुद को एक समझदार व्यक्ति समझे जाने के बाद भी मुझे अज्ञानी और दिखावा करने वाला बौद्धिक कहलाने में काफ़ी मज़ा आ रहा है। यही बदलाव है। कुछ दिनों पहले Naseeruddin Shah सिंधी और मराठी भाषाओं पर टिप्पणी को लेकर निशाने पर आ गए थे। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि मराठी में फारसी भाषा के शब्द हैं। बहुत से लोगों ने इसे समझ लिया कि उन्होंने मराठी को नीचा दिखाने की कोशिश की है। Naseeruddin Shah ने इस पर फेसबुक पेज पर लिखा था कि ऐसा लगता है कि हाल ही में मैंने जो कुछ कहा, दो गैर जरूरी विवाद पैदा हो गया है। मेरा मकसद मराठी भाषा को कम दिखाना नहीं था, बल्कि यह मानना था कि किस तरह विविधता सभी संस्कृति को समृद्ध बनाती है। अपनी वेब सीरीज ताज के हालिया प्रमोशन के दौरान Naseeruddin Shah ने पाकिस्तान में बोली जाने वाली भाषाओं के बारे में बात की। अभिनेता ने दावा किया कि सिंधी अब पाकिस्तान में नहीं बोली जाती है। आपका इस स्टोरी पर क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।